दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube channel पर। बात करेंगे कई बड़ी और महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में, साथ ही एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी के बारे में जो कि आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और जो लंबे समय का इंतजार था वो भी अब पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। इसके अलावा चयन बोर्ड से आ रही बड़ी अपडेट UP TGT PGT की भर्ती को लेकर के, साथ ही lt gic अभ्यर्थियों के लिए बड़ी खुशखबरी के बारे में और नए विज्ञापन की भी बड़ी अपडेट को कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले लाइक कर दें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा कि तेरह सौ पंचानवे अभ्यर्थियों को आज से आवंटित होंगे स्कूल। ये बात की जा रही है एलटी और जीआईसी की अभ्यर्थियों की, जो कि इन सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। एलटी के अभ्यर्थी पिछले चार सालों से इसका इंतजार कर रहे थे और जीआईसी के भी अभ्यर्थी एक लंबे समय से इसका इंतजार कर रहे थे। तो आज यानी कि दस, अ, दस अक्टूबर से जो पोर्टल ये खुल जाएगा, लेकिन अभी भी कुछ अभ्यर्थियों के लिए यहाँ से बुरी खबर ही है और ये है lt grad के कला और हिंदी के चयनित। अगर हम बात करें जो है कला विषय की या फिर हिंदी विषय के अभ्यर्थियों की, तो नब्बे चयनितों की जो फाइल है ये, अ, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने शासन को तो भेज दिया है, लेकिन अभी भी ये फाइलें शासन स्तर पर लंबित पड़ी हुई हैं और इन अभ्यर्थियों को इसमें शामिल नहीं किया गया है। लेकिन बाकी सभी अभ्यर्थियों का जो इंतजार है ये पूरी तरीके से खत्म हो चुका है। इसके अलावा आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ से आहारता में संशोधन की मांग भी की जा रही है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड एवं लोक सेवा आयोग की ओर से सहायक अध्यापक जीव विज्ञान यानी कि टीजीटी जीव विज्ञान और यहाँ से lt grad जीव विज्ञान की शैक्षिक आहारता में संशोधन किए जाने की मांग को लेकर के अभ्यर्थियों ने शिक्षा मंत्री को पत्र भी लिखा है, जो कि एक बड़ी अपडेट है। अब इसमें क्या लागू किया जाता है वो सारी चीजें समय आने पर ही यहाँ से निर्धारित हो पाएंगी। और इसके बाद lt gic के नए विज्ञापन की बात करने से पहले एक और बड़ी अपडेट को कवर करेंगे जो कि lt gic से ही संबंधित है। देखने को मिलेगा कि शिक्षकों के छिहत्तर पद खाली और शिक्षकों की कमी से शिक्षा की गुणवत्ता पर भी गहरा असर पड़ रहा है। ये भी बात की जा रही है lt gic की ही, यानी कि राजकीय माध्यमिक विद्यालयों में रिक्त चल रहे शिक्षकों के पदों को भरा नहीं जा रहा है, जिसकी वजह से एक बार फिर से यहाँ से जो हालत है ये आपको देखने को मिल जाएगा कि अगर हम यहाँ से बात करें तो देखने को मिलेगा कि जिले में चौदह राजकीय विद्यालयों में अभी भी जो लंबे समय से यहाँ से जो शिक्षकों के पद है वो रिक्त हैं। देखने को मिलेगा कि जो है प्रवक्ता के चालीस पदों के सापेक्ष मात्र पांच शिक्षक कार्यरत हैं, एक सौ बीस सहायक अध्यापक के सापेक्ष मात्र छाछठ शिक्षक कार्यरत हैं। तो इस प्रकार की हाल हर एक जिले में आपको देखने को मिलेगी, लेकिन फिर भी सरकार ना तो समय से विज्ञापन निकाल रही है, ऊपर से यहाँ से शिक्षकों को सरप्लस बता करके इनके पदों को, अ, जो है स्थानांतरित कर रही है और तमाम सारे पदों को सीज करने का भी यहाँ से जो कार्य है वो चरम सीमा पर चल रहा है। वहीं इसके बाद अगर हम बात करें एलटी और जीआईसी के नए विज्ञापन को लेकर के, तो आज आपको डायरेक्टली आयोग से एक बड़ी अपडेट देखने को मिलेगी नए विज्ञापन को लेकर के, एलटी और जीआईसी के दोनों को लेकर के, क्योंकि छात्र संगठन के जो लोग हैं ये ऑलरेडी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग पर पहुंच चुके हैं, लेकिन अभी भी मुलाकात नहीं हुई है। जैसे ही मुलाकात होती है और कोई भी यहाँ से आधिकारिक अपडेट निकल कर आती है तो सबसे पहले अपडेट आप तक पहुंचाने का कार्य किया जाएगा। फिलहाल आज का वीडियो यहीं तक, बहुत बहुत धन्यवाद।